नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 45 वर्षों के पुरुष के पाम का आंसर्स करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, आगे का जीवन कैसा रहेगा, बुढ़ापा कैसा बीतेगा और हथेली पे क्या अच्छे खराब योग हैं, उस विषय पर पूर्णतः चर्चा कर दीजिए। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे क्वेश्चंस का आपको उत्तर मिलेगा। तो इनकी हथेली पर ना एक बेहतर योग बन रहा है, बेहतर, उसको भी मैं चर्चा करूंगा। वीडियो काफी महत्वपूर्ण है, सीखने हेतु, समझने हेतु, और आपने इस वीडियो को देख के ये भी समझ सकते हैं कि अगर आपकी हथेली पर भी ऐसे योग हैं तो आप भी बढ़ोगे लाइफ पे आगे और आपके जीवन पे भी मिलेगा बहुत सा सुख, जो कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को स्किप नहीं करना, नहीं तो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो सबसे पहले चीज़, इनके हथेली पर बन रहे मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग, और इसमें 100% एक से ज़्यादा ही प्रॉपर्टी बनती है। हमारे द्वारा इनके जीवन पे घटित घटनाओं के विषय में एक एक करके विवरण दिया गया था जब हमारी कन्वर्सेशन हुई थी, और मैंने इनसे कुछ भी नहीं पूछा था। जैसा आप सभी जानते हैं कि मैं नहीं पूछता हूँ, मैं पहले ही बताने का कोशिश करता हूँ। तो हर एक चीज़ सही था। और दूसरा, क्या और अच्छे योग हैं, नहीं हैं, और आगे क्या हो सकता है, उस विषय पर भी पूर्णतः जानकारी दी जाएगी। तो सबसे पहले चीज़ तो मैं दिखाऊंगा ऐसी क्या स्थिति थी, तो मैं इनके लिए उनका दूसरा पिक लाना चाहूँगा। तो देखो, इनकी एक तो बन रही थी 36 के बाद प्रॉपर्टी का योग कंप्लीटली, तो वो चीज़ें मैंने स्पष्ट बताई थी और वो सही थी। ये तो होगी पहली। दूसरी एक और प्रॉपर्टी के योग जो ना क्या गजब के बने हैं, सूर्य पर्वत पे बन रहे कुछ आश्चर्यजनक योग। तो ये प्रॉपरली आप इसको रेक्टेंगल मान सकते हैं यहाँ पर से। तो इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी मिलता ही मिलता है। और एक योग थोड़ा मैं आपको और दिखाता हूँ, ये आपने देख लिया एक पहला। दूसरा इनकी यहाँ पर देखो एक और मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग। तो ये दो तो कंप्लीटली है, कंप्लीटली अगर कोई और फेल भी कर जाए, ऐसे और भी बहुत हैं, ये भी आप मान सकते हो। अगर ये दो कहीं कोई और फेल भी कर जाए तो इस दोनों का तो फल मिलना ही है, ये तय वाली बात है, एकदम गारंटी। तो मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग अच्छ-, अच्छे हैं, और इसको इतना क्लियर होके इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि सिर्फ योग, अ, लाइन साइंस बढ़ने से नहीं होता, आपके जो बेस हैं वो भी स्ट्रांग होने अति आवश्यक है। तो इनकी मंगल, दोनों ही मंगल लाजवाब अवस्था में, अगर आप मंगल पे गौर करें तो ये एक ज़बरदस्त, दूसरी मंगल भी ज़बरदस्त। और यहाँ पर से देखिए तो एक लाइन आपकी बन रहा है जो कि प्रॉपर्टी के सुख को देता है, तो प्रॉपर्टी मिलनी ही है। तो ये इनके हथेली पर एक विशेष योग बन रहा था, और भी अच्छे योग है, उसका भी मैं चर्चा भी करता हूँ वीडियो से।
तो सबसे पहले चीज़, ये चीज़ें मैंने आपको क्लियर की। अगर आपके हथेली पर भी ऐसी अवस्था हुई, एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी बनाओगे, गारंटी हमारी है। दूसरी चीज़ मैं आपको दिखाऊं तो इनकी हथेली पर और क्या अच्छी चीज़ है। एक तो बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन आपका वेट कर रही है, उसका भी मैं एज बताऊंगा। और एक बहुत अच्छी भाग्य रेखा जो कि चंद्र से चल के सीधे लास्ट आपके सूर्य पर्वत की तरफ जा रही है। तो विदेश सेटलमेंट यात्राएं के चांसेस बहुत ही अच्छे हैं। एक बार तो ये रह के भी आए, आगे भी चांसेस बन रहे हैं। तो ये चीज़ें आपने देख ली। अब कुछ चीज़ों का और मैं परिचय कराता हूँ आपको। एक रेखा जो चंद्र से निकल के यहाँ आ रही है, चूंकि ये रेखा बहुत मोटी है, इस रेखा के विषय में ही बताया जा रहा है, तो इसका ना तो नेगेटिव फल आएगा ना पॉजिटिव। और कहीं ना कहीं ये रेखा अगर भाग्य रेखा से जुड़ी तो ये पॉजिटिव वे में ही जा रही है, अगर नहीं भी जुड़ी तो इसके लिए टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, चूंकि ये बहुत मोटी है, बहुत ज़्यादा। और इतनी मोटी रेखा का ऐसे भी जनरली फल नगण्य के बराबर रहता है, ना के बराबर रहता है। तो इनकी फेट लाइन आपने देखा, क्या गजब की भाग्य रेखा है जो मैंने यहाँ से दिखाई। दूसरी इनकी सूर्य लाइन भी बहुत बढ़िया, एक जॉब प्रोफेशन रहता है। पहले मुझे ये डाउट हुआ कि ये फिश है क्या, लेकिन ये फिश नहीं है, क्योंकि यहाँ पर से एक लाइन हल्की निकल के दो सूर्य रेखा से यहाँ पर एक रेक्टेंगल बनाई, तो ये फिश नहीं है। चीज़ों को बारीकी से समझता हूँ फिर उसको क्लियर करता हूँ। तो ये देख लिया आपने, ये बेहतर योग है, ये भी कोई गलत योग नहीं है। ये वाली जो पतली रेखा है ना, ये इनको फल देगी। और बिजनेस प्रोस्पेक्टर से चीज़ें समझ में आ रही है, उस पर भी पूर्णतः डिस्कशन किया जाएगा। तो ये कुछ अच्छे योग के विषय में चर्चा कर रहा हूँ। एक प्रॉपर क्रॉस आपके बृहस्पति पर है, क्योंकि बृहस्पति की निर्बल अवस्था की वजह से आपके जीवन पर धोखाधड़ी के परेशानी आएंगे, शत्रु लगे रहेंगे आपके ऊपर, इस चीज़ का भी इंडिकेशन ये करा रही है। तो इसके लिए मैं फ़ोन पे आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके बेहतर के लिए आपको क्या करना चाहिए। ये बृहस्पति आपकी वीक अवस्था में है, तो इसके लिए तो उपाय करना मैंडेटरी कंपलसरी है, तो मैं इसके लिए आपको बता दूंगा जो भी चीज़ें उचित होंगी। तो ये बृहस्पति का एक दिक्कत था, बाकी एक क्रॉस बन रहा है तो कहीं ना कहीं इसके नेगेटिविटी को दूर करने में सहायक है। और दूसरी फेट लाइन तो बड़ी गजब की बनी हुई है और जीवन रेखा भी बड़े स्पष्ट हथेली पर है। तो आगे का जीवन मूलतः यहाँ से ठीक दिख रहा है, अभी मैं उस क्वेश्चन पे आता हूँ। तो ये इनके हथेली पर कुछ बेहतर योग थे। और सबसे प्राइमरी कि आपके मूलतः सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, तो इस केस में व्यक्ति को राजयोग का फल मिल पाता है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। तो और बृहस्पति की थोड़ी दिक्कत की वजह से इसका उपाय करना पड़ेगा, तो इस चीज़ का मैं डिस्कशन आपसे कर लूँगा। तो ये बेहतर योग थे। बाकी अभी इनके प्रश्न की तरफ चलता हूँ। इनका प्रश्न क्या है? इनका प्रश्न ये है कि आने वाला समय कैसा रहेगा। 45 ईयर का इनका एज चल रहा है, 46 होने वाला है। एक 43 में एक दिक्कतें थी इनके जीवन पर, एक 36 में दिक्कतें थी, एज बाय एज इनको बताया गया था। एक तकरीबन इनकी थर्टी सिक्स है और एक आप अगर आप फील करो तो एक तकरीबन आपकी चौबीसवें साल में दिक्कतें थी और एक आपकी चौबीसवें छब्बीसवें साल में थोड़ी दिक्कतें आई थी जीवन पर।
और थोड़ा सा और आगे बढ़ो तो एक हल्की सत्ताईसवें साल में। ये कुछ दिक्कतें थी इनके जीवन पर जिसका इनको फल मिला होगा। इस पार्टिकुलरली इस एज का भी चर्चा किया गया था हमारे द्वारा। उसके बाद से चूंकि आपकी जीवन रेखा काफ़ी स्पष्ट स्मूथ है तो वैसा कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। एक हल्की राहु लाइन मुझे और दिख रही है, ये आपकी एज 52 इयर्स की होगी और बीच में एक हल्की सी और भी प्रतीत हो रही है। ये तकरीबन अगर इस एज को मैं देखूँ तो 48 की, तो इसके विषय में बृहद डिस्कशन किया जाएगा, निश्चिंत रहे। और इसके उपाय हेतु जो भी सटीक उपाय है मैं आपको कोशिश करूंगा देने का, ताकि इसके रिगार्डिंग जो भी नेगेटिव इंपैक्ट है वो नहीं आए। उसके बाद कि आपकी जीवन रेखा स्पष्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मंगल रेखा क्लियर कट है तो आयु दीर्घायु है, आयु में कोई संदेह नहीं है। और चूंकि आपकी फेट लाइन बहुत बहुत स्ट्रांग है, और एक थोड़ा सा और मैं चीज़ों को दिखाता हूँ, ये जो आपकी फेट लाइन पे एक राहु लाइन यहाँ आ गई, यहाँ पे निकल गई, तो इस फेट लाइन को ये डिस्टर्ब नहीं कर पाए, तो ये खुशी की बात है। तो फेट लाइन काफ़ी अच्छी है, तो जॉब प्रोफेशन में विशेषकर दिक्कतें नहीं आती, पतली है सुई की तरह, और गुलाबी आपकी फेट लाइन की भी चमक है, तो इस केस में ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती। पैसे के रिगार्डिंग, जॉब के रिगार्डिंग, प्रतिष्ठा के रिगार्डिंग चीज़ें स्पष्ट दिख रही हैं हमें, चीज़ें स्पष्ट ही हैं कि आपकी नौकरी वोकरी सब सही रहेगी, स्मूथली आपका जीवन निकल जाएगा। तो ये मेनली जीवन रेखा पर कुछ मुझे फील हुआ, तो इसका मैं आपसे कर लूँगा, निश्चिंत रहे। बाकी आपकी आगे की ज़िंदगी अच्छी है, जॉब के रिगार्डिंग कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये इनके एक ही और मेजर क्वेश्चंस थे, बाकी जो भी छोटे बड़े क्वेश्चंस है उसका मैं अभी जब विस्तार पूर्वक एनालिसिस करूंगा, जनरल एनालिसिस करूंगा, उसमें क्लियर कर दूंगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जिसको हमारे द्वारा क्लियर किया गया। अभी इनकी हथेली का पूर्णतः एनालिसिस किया जाएगा हमारे द्वारा। तो सबसे पहली चीज़ जैसा मैं बताता हूँ, राजयोग कारक हथेली सिक्सटी परसेंट राजयोग का फल आ रहा है, मतलब जीवन अच्छे से बीतना है। और स्क्वायर पाम है तो बहुत महत्वाकांक्षी और मध्यम एज का सफलता को पाते हैं। तेईस वर्षों के बाद इन्होंने पीछे मुड़ के जीवन पर नहीं देखा होगा, क्योंकि इनकी फेट लाइन ना बड़ी उम्दा बनी हुई थी, बड़ी उम्दा। गुलाबी पाम है तो ये धन को अट्रैक्ट करती है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और दूसरा मैं आपको दिखाऊं तो अब इनके थंब की तरफ चलता हूं। स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रही है। थोड़ा सा ये सब लाइंस जो है ना, ये थोड़ा इंसान को अंदर से घबराती है, ये इंसान अंदर से घबराहट होती है इन लोगों में। तो इसका भी मैं बता दूंगा क्या करना है। बाकी इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति अच्छी है, डिजायर्स के काफ़ी अच्छे लाइंस हैं। इस केस में व्यक्ति को बहुत कुछ मिलता है इनके जीवन पर, और ये चाहते भी है कि मुझे मिले। इनको एक ख्वाहिश भी रहती है कि मैं कुछ करूं, मैं कुछ अच्छा करूं। पहले तो लाइफ को सेट करने की ख्वाहिश रहती है, फिर बहुत कुछ करने की ख्वाहिश रहती है। बाकी दो लाइंस यहाँ पर बने हुए हैं। इस केस में होता है, इस केस में थोड़ी सी जब इंसान कुछ करने के लिए जाता है, प्रेरित होता है, तो थोड़ी बहुत डिस्ट्रैक्शंस भी आती हैं। चूँकि बुद्ध फिंगर भी इनकी छोटी है तो उसके लिए भी बताया जाएगा हमारे द्वारा। बाकी दो लाइंस खड़ी हैं तो इस केस में व्यक्ति जो भी अपनी लाइफ पर है अपने ही दम पर है, विशेषकर सपोर्ट नहीं मिला होता है। अभी उसके बाद मैं आपको देखूँ तो समझदारी के लोग, क्या गजब की समझदारी है इनकी, बहुत समझदार इंसान है। और हथेली पर खड़ी लाइंस तो ये कभी भी अपने वर्ड से पीछे नहीं हटते। ये बहुत ईमानदार पर्सन, ईमानदारी से अपने कार्य को करते हैं और करना भी चाहिए लोगों को। बाकी ये देखो सारी खड़ी लाइंस आप देख लो, इस केस में व्यक्ति काफ़ी ईमानदार और काफ़ी दिल के अच्छे पर्सन होते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और मूलतः ग्रहों का अच्छा फल मिल पाता है जीवन पर, इसमें भी सच्चाई आती है इस लाइन के होने हेतु।
उसके बाद का मैं बताऊँ तो इनकी बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी, तो इस केस में व्यक्ति बहुत हिम्मती, सैटर्न फिंगर भी लंबी मेहनती और ये बुध फिंगर हल्की छोटी जा रही है, तो व्यक्ति निर्णय लेने में थोड़ी परेशानी करेगा। चूंकि ये प्रारंभिक समय में ही होता है, पच्चीस तीस साल के बाद इसके नेगेटिव इंपैक्ट खत्म हो जाते हैं, फिर भी अच्छे डिसीजन मेकिंग है तो आपको सलाह लेने की आवश्यकता होगी जो भी चीज़ें आप करना चाहो अपने जीवन पर। तो ये तो हो गई फिंगर की बातें। अभी बात करता हूं मैं, हल्की टिंड कर रही तो आप टैलेंटेड हैं, आप अपने टैलेंट से जाने भी जाएंगे जीवन पर, आपको याद रखा जाएगा आपके कर्मों से, आपके गुण से। दूसरे बार में देखो बृहस्पति, इनकी बृहस्पति थोड़ी तंग अवस्था में, मीडियम में है, तंग है और एक हल्का क्रॉस बन रहा है, तो इस केस में व्यक्ति के घरेलू स्थिति में सुधार होता है। बाकी कुछ धोखाधड़ी के लाइंस जो है ना ये बहुत अच्छे हैं, प्रारंभिक समय में दिक्कतें रही होंगी और आपकी हार्ट लाइन आपकी जुपिटर तक चढ़ी हुई है और ये थोड़ा सा ना नेगेटिव इंपैक्ट करती है, पारिवारिक दृष्टिकोण से चीज़ें स्पष्ट नहीं दिखती और दोस्त मित्र आपके पीछे लगे रहते हैं, आपका क्रिटिसिज्म काफ़ी ज़्यादा होता है। तो शत्रु विजय के लिए ये आपकी मंगल पराक्रमी बना रही है आपको, आप तो विजय कर लोगे, लेकिन थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी तो इसका बृहस्पति का थोड़ा उपाय करके आप चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। तो वो मैं क्लियर कट आपसे डिस्कस करूंगा, निश्चिंत रहें। बाकी परोपकार वाले लाइन अच्छे हैं, दान दक्षिणा करने में काफ़ी इंटरेस्ट है, लोगों का मदद करने में काफ़ी इंटरेस्ट है, सेवा भावी नेचर है। चूँकि मध्यम स्तरीय बृहस्पति है तो अपने कार्य क्षेत्र को आप बढ़ा ही लीजिएगा, लेकिन थोड़ी बहुत डिस्ट्रैक्शन उसको मैं खत्म करने का जो भी सटीक उपाय आपको दे दूंगा। और अगर इनकी हथेली पर एक चीज़ और गौर किया जाए तो थोड़ी सी इनकी फेट लाइन देखो तो ये तो स्पष्ट ही थी, क्लियर थी, और वहीं से एक फेट लाइन आपके जुपिटर की तरफ भी जा रही है। तो ये अच्छी चीज़ें हैं, ये ख़राब चीज़ें हैं नहीं, इसको ख़राब चीज़ें मानूंगा नहीं। और एक आपकी लोअर मार्च से निकल के एक रेखा आपके सूर्य की तरफ बढ़ रही है। अगर इस रेखा में यहाँ भी स्ट्रेंथ रहता, ये मिली रहती तो प्रॉपर्टी के सुख को ये भी दर्शाती है। हो सकता है आने वाले समय मिल जाए, फिलहाल अभी मिली नहीं है, ये अच्छी रेखा मानी जाएगी, ये राहु लाइन में इसका गणना नहीं किया जाएगा। चूंकि भाग्य रेखा अच्छी है तो जीवन का लास्ट तक सोचने की आवश्यकता नहीं है। सूर्य की तरफ जा रही है तो व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ अवश्य होता है इस केस में। और दबाव है, व्यक्ति काफ़ी मेहनती और मेहनत का फल इनको मिल जाएगा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है, सिक्सटी परसेंट के अराउंड, हंड्रेड परसेंट। फिर देखिए इनके तले पर लाइन ऑफ एजुकेशन, क्या शानदार लाइन ऑफ एजुकेशन है, बेसिक नॉलेज की कोई कमी नहीं होती। सूर्य रेखा बड़ी बढ़िया है आपकी, तो एक जॉब प्रोफेशन रहता है और अच्छे पोस्ट पे जाएंगे, इस चीज़ का भी सूर्य रेखा प्राप्ति करा रही है। चूंकि दोहरी सूर्य रेखा है तो कम मेहनत में ज़्यादा फल को इंडिकेट कर रही है। और अगर इसी रेखा पर गौर किया जाए तो यहाँ पर से एक हल्का फ्लैग नुमा आकृति इस रेखा के साथ बनी हुई है, तो व्यक्ति को नेम फेम मिलता है इनके कर्मों के आधार पर, ये काफ़ी टैलेंटेड होते हैं। और वहीं से एक रेक्टेंगल का भी परिचय करा रही है। इस केस में प्रॉपर्टी के सुख को ये तो दर्शाई देती है। पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तर ये सात, बाकी सूर्य रेखा प्रबल और एक गई आपकी मंगल की तरफ एक रेखा यहाँ से बन रही है। तो इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख हंड्रेड परसेंट मिलता है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। सूर्य रेखा पर, सूर्य पाउंड पर बहुत अच्छे योग बने हुए हैं और यहाँ पर से भी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है, ये तो देगी ही देगी। एक तो छत्तीस के बाद क्लियर कट था, इसने तो आपको दिया ही होगा, आगे भी ये देगी, अवश्य देगी।
तो ये दो चीज़ें हो गई। अभी सूर्य की प्रधानता अच्छी है तो व्यक्ति को नेम फेम चाहिए और नेम फेम के लिए कार्य भी करते हैं और नेम फेम मिलता भी है। चूँकि आपको सूर्य यश प्राप्ति करा रहा है, मान सम्मान दे रहा है, तो उसके लायक आप कर्म करेंगे तभी तो लोग आपको प्यार करेंगे, मान सम्मान करेंगे। तो वो ये कर्म करते हैं और इनको मान सम्मान मिलता है। बुध पे खड़ी लाइन से तो व्यक्ति बहुत दिमाग के तेज तर्राक होते हैं। और मैंने इनको फ़ोन पे कहा कि बुध रेखा आपकी अच्छे डेवलप कर रही है, कमाई के योग अच्छे हैं, भाग्य रेखा अच्छी है, तो थोड़ा आप अपना कुछ स्टार्टअप लेने की आपको आवश्यकता है। इस विषय पर बृहद चर्चा मैं इनसे करूंगा इनके पर्सनल कॉन्टैक्ट में, पर्सनल बातों में। लेकिन मैं एक चीज़ इसलिए बात कर रहा हूँ आपसे क्योंकि अगर आपके हथेली पर भी कुछ ऐसी स्थिति बनी हुई, आप भी कोई जॉब कर रहे हैं, तो थोड़ा स्टार्टअप लेने की भी आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि आपके भाग्य में लिखा बहुत कुछ है। आप प्रयास करोगे तभी आपको मिलेगा, नहीं तो आपकी जीवन नौकरी कर रहे हो, साठ हज़ार कमा रहे हो, अस्सी कमाओगे, लाख कमाओगे, दो लाख कमाओगे, तीन लाख कमाओगे, मैक्सिमम वहीं तक जाओगे। लेकिन अगर कुछ स्टार्टअप लोगे तो तीन करोड़ तक भी जा सकते हैं। तो चीज़ों को ऐसे समझना होता है, अगर आपकी हथेली पर वो योग है, मैक्स आपकी हथेली पर अच्छे योग हैं, तो आप कुछ स्टार्टअप लेने की आपको आवश्यकता पड़ती है। तो ये बुद्ध रेखा इनकी काफ़ी क्लियर है, तो इस केस में व्यक्ति काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, चीज़ों को अच्छे तरीके से समझते हैं। मंगल काफ़ी अच्छा है, दोनों ही मंगल एनर्जेटिक है, और थोड़ी बुद्ध रेखा डिस्टर्ब रहने की वजह से ये इसको हेल्थ लाइन भी कहा जाता है, हल्की हल्की से थोड़ी पेट की परेशानी डिनोट करती है, और ऐसे भी सेंसिटिव पाम है तो मूलतः पेट की परेशानी रहती है इन लोगों को। बाकी मंगल अच्छा है तो जल्दी बेड पे पड़ोगे नहीं आप, ये भी गारंटी है। बाकी खाना पीना का प्रॉपरली आप ध्यान दें, ये आपके लिए ज़रूरी है। मंगल अच्छा है तो लॉजिकल है, चीज़ों को अच्छे तरीके से समझते हैं, समझ के कार्य करते हैं। और मंगल अच्छा है तो इंसान अंदर से काफ़ी एनर्जेटिक होता है, और ये कभी अपने हेल्थ को नहीं देखता, अपने काम को पहली प्राथमिकता देता अपने जीवन पर। तो ये यही चीज़ आपको आगे बढ़ाती है। चूँकि भाग्य रेखा अच्छी है तो भाग्य के तो बहुत धनी इंसान है आप, भाग्य के रिगार्डिंग तो कोई परेशानी है ही नहीं ना आगे आपके जीवन पर होगी। तो मंगल बहुत बेहतरीन हथेली पर। उसके बाद का मैं दिखाऊं चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा है, इंसान की व्यक्तित्व काफ़ी शानदार होती है और विदेशी धरती से धन लाभ हेतु लाइंस बने हुए, ये पाँच साल विदेश रह के भी आए हैं। ये लाइंस तो क्लियर ही कर देती है, ये लाइंस आपके हथेली पर रहेंगे तो आपको विदेश से धन लाभ होता ही होता है। विदेश यात्रा एक से ज़्यादा ही बार होती है, इवन बहुत बार होती है। और चूंकि ये भी लाइंस आपकी बनी हुई तो चंद्रमा एक तो प्रधान है, दूसरा विदेशी धरती सेटलमेंट के योग है। आगे भी आपके योग बनेंगे, अगर आप जाना चाहें तो जा सकते हैं। बाकी चंद्र अच्छा है तो बहुत अच्छे इंसान हैं आप, और बहुत कोशिश करते हैं कि लोग आपसे खुश रहें, और बहुत कोशिश करते हैं कि मेरे द्वारा गलती ना हो। चंद्रमा प्रधान है तो पर्सनालिटी वाइज काफ़ी अच्छे होते हैं, और पानी से जुड़े हुए कार्य में, लोग से जुड़े हुए कार्य में आपको बेनिफिट भी होता है। रेस्टोरेंट होटल का भी कार्य आप ईजी वे में कर सकते हैं। चंद्र पे अच्छी लाइन्स है तो इसको सपोर्ट करें। ये लाइन थोड़ी मोटी हो गई, नहीं होती तो ये बहुत अच्छा मानी जाती, बट ये मोटी होके ये कहीं इसका मैं कुछ बेस नहीं देख रहा हूँ, तो इसके रिगार्डिंग कोई विशेष फल की चर्चा भी मैं नहीं करूँगा। कुछ ऐसे लाइन्स भी आपकी हथेली पे होते हैं जो यूजलेस होते हैं, जिसके विषय में चर्चा करके डराने की आवश्यकता नहीं पड़ती। जैसे कुछ सिस्ट आपके बॉडी पे होते हैं जो कि कोई काम के नहीं होते, जिसका कोई साइड इफेक्ट या कोई पॉजिटिव इफेक्ट आपके जीवन पर नहीं आता, तो उसको एज इट इज़ छोड़ देना चाहिए, फालतू का टेंशन लेके कोई फ़ायदा है नहीं। तो ये कुछ ऐसे यूजलेस लाइंस में से मैं इसको काउंट करता हूँ, चूँकि पहले तो मोटी है, दूसरी कोई बेस नहीं है कहाँ जा रही है।
उसके बाद का अगर मैं देखूँ तो केतु पर्वत पर वैसे कोई इंडिकेशंस नहीं, बट यात्रा के काफ़ी अच्छे योग है जो कि यात्रा आपके जीवन पर क्लियर कट मुझे दिख रहा है वो होगी। शुक्र काफ़ी प्रधान है तो वाइफ काफ़ी सपोर्टिव, नो डाउट। थोड़ी सी प्रारंभिक समय में पारिवारिक टेंशन रही होंगी, बट मोटे मोटे लाइन से तो लग्जरी का प्रॉपरली साथ मिलता है, इन लोग को चाहिए भी। इन लोग का जीवन लग्जरी में ही बीतता, लग्जरी के प्रॉपर लाइन्स बने हुए हैं। शुक्र प्रधान है तो फिर लाइफ टाइम मत सोचो, वाइफ का अच्छा साथ, चीज़ें बहुत स्मूथ रहती है जीवन पर, लग्जरी का प्रॉपरली साथ मिलता है जीवन पर और जीवन भर सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मंगल जबरदस्त, ओवर पराक्रमी है आप, ओवर पराक्रमी। और दूसरी कुछ लाइन्स है तो थोड़ा टेंशन लेने पर मजबूर करेगी, तो इस लाइन्स के हेतु भी एक सरल उपाय है जो मैं आपको डिस्कस कर लूंगा, ये भी आपके टेंशन खत्म हो जानी है। और उसके बाद का देखो तो आप इनकी मंगल रेखा, क्या जबरदस्त मंगल रेखा है, जबरदस्त। तो इस केस में व्यक्ति को पूर्ण पुण्य रेखाएं भी ये कही जाती हैं और दूसरी एक और मंगल रेखा आपकी बनते हुए नजर आ रही है। तो व्यक्ति को जीवन भर दिक्कतें नहीं होती स्वास्थ्य के रिगार्डिंग, चूंकि ये दोहरी जीवन रेखा का ही कार्य करती है आपकी हथेली पर। और आपकी जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट है, कुछ डिस्ट्रैक्शंस हैं जो आपके कुछ समय समय पर मुझे बता रही हैं, तो उसका मैं डिस्कस कर लूँगा, उपाय भी दे दूंगा। 43 के बाद मूलतः 41 रिसेंटली है, 40 आपके 7 ईयर्स में, तो उसका भी मैं डिस्कस कर लूँगा, निश्चिंत रहे आप, चीज़ों को समझा दूंगा। बाकी कुछ विदेशी धरती से 47 ईयर्स में भी एक योग बन रहा है धन लाभ के या यात्रा के करने के, तो वो भी चीज़ें मुझे दिख रही हैं। जीवन रेखा स्पष्ट है, तो आयु दीर्घायु 75 ईयर प्लस, इसकी चिंता आप ना करें। माइंड रेखा बड़ी बली है, लेकिन थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस कभी कभार हो सकता है, उसका थोड़ा आप नियंत्रण करिएगा। प्रारंभिक समय से काफ़ी दबाव को आपने झेला अपने जीवन के 32वें वर्ष तक तो काफ़ी दबाव रही होंगे, उसके बाद से चीज़ें स्पष्ट हुई होंगी आपके जीवन पर, उसके बाद से जीवन जीवन एकदम स्मूथली निकल रहा होगा। बाकी माइंड रेखा काफ़ी तेज तर्राक, बहुत ज़बरदस्त, हार्ट लाइन थोड़ी मोटी प्रतीत हो रही है, लेकिन रूटीन को फॉलो करने वाले पर्सन है, इमोशनल अपने पारिवारिक दृष्टिकोण से डरते हैं चीज़ों को लेके, और एक समझदार इंसान डरते हैं लेकिन थोड़ा कम डरे। बाकी घबराहट की जो समस्या है उसके रिगार्डिंग मैं बता दूंगा क्या करना चाहिए। और बैलेंसिंग डिस्टेंस काफ़ी अच्छी आपके हथेली पर, इस केस में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा संतुलित होते हैं माइंड से, बहुत ज़्यादा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो हार्ट लाइन जीवन रेखा काफ़ी स्पष्ट, फेट लाइन चंद्र से गई, आर्टिस्टिक क्वालिटी रहती है, पर्सनैलिटी अच्छी रहती है, जीवन के लास्ट तक फेट लाइन का साथ बिना किसी दिक्कत के, तो व्यक्ति को भाग्य का साथ मिलता है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। जबरदस्त भाग्य रेखा, सुई की तरह पतली और क्या खतरनाक अमाउंट में, जबरदस्त, और लास्ट तक चलिए तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता है नहीं। थोड़ी बहुत राहु लाइन है, इसका नॉमिनल सा उपाय कर लेना, टेंशन की आवश्यकता नहीं है। और भाग्य रेखा की एक ब्रांच आपके जुपिटर पर भी जा रहा है, तो व्यक्ति को दोहरी क्षेत्र से धन लाभ होता है। यहाँ पर से एक हल्की ट्रायंगल नुमा आकृति का प्रतीत हो रहा है, तो पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में काफ़ी इंटरेस्ट। दूसरा आपकी सूर्य रेखा भी बड़ी बन रही है, तो अधिकारी पोस्ट को ये दर्शाती है, जहां भी जिस भी जगह काम करेंगे अच्छे पोस्ट पर विराजमान रहेंगे। सूर्य रेखा प्रधान है, एक सोर्स ऑफ इनकम रहता है, आगे भी आपकी जीवन की स्थिति बहुत अच्छी दिख रही है। मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी काफ़ी शानदार हथेली पे बने, जिसका अर्लियर डिस्कस किया गया।
बुद्ध रेखा बुद्ध रेखा की टूटी टूटी है, थोड़ी स्वास्थ्य की परेशानी को इंडिकेट करती है, लेकिन यह बुद्ध रेखा बहुत स्ट्रांगली बन रही है और एक मंगल पर जा रही है। तो कुछ उद्योग आप शुरू करो, कुछ स्टार्टअप लो, ये आपके लिए अति आवश्यक है। बाकी मैं डिस्कस कर लूंगा फ़ोन पर। ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये बुद्ध रेखा अच्छी अमाउंट में है। इस केस में व्यक्ति को फल मिलता है। यहाँ से भी एक बुद्ध रेखा बन के आगे चल रही है, तो कुछ शुरू करेंगे, इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। चूंकि इस रेखा में स्ट्रेंथ है, इसलिए मेरे द्वारा ये चीज़ें बताई जा रही हैं। तो आप कोशिश करें, प्रयास करें, आपको जीवन पर इसका भी सुख जरूर मिलेगा। तो बुद्ध रेखा काफ़ी स्पष्ट, धन भंडार ऐसे पुरुष पैसे बचाने वाले होते हैं या सही जगह इन्वेस्ट करने वाले होते हैं। फिर देखिए इनके तले पर प्रारंभिक समय में दिक्कतें रही, तो प्रारंभिक समय की बातें छोड़ो, अभी के जीवन में स्थितियां सामान्य है। कुछ एक आधा आधा राहु लाइन मुझे प्रतीत हो रहा था या हल्का सा भी, तो इसका मैं कर दूंगा, निश्चिंत रहें, टेंशन नहीं लेने का। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं या हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।